मध्य प्रदेश के लिए एक अच्छी खबर है। दरअसल मध्य प्रदेश में अब संक्रमितों की संख्या में लगातार कमी देखने को मिल रही है। पिछले 24 घंटों में 8,970 नए पॉजिटिव केस मिले हैं और ये पिछले 25 दिनों में सबसे कम है। वहीं 11 मई को 10,324 मरीजों को डिस्चार्ज किया गया है, जबकि 6 दिन बाद स्वस्थ होने वालों की संख्या नए संक्रमितों से ज्यादा है। लेकिन कोरोना से हो रही मौतों के आंकड़े में ज्यादा कमी नहीं आ रही है। प्रदेश में पिछले 14 घंटे में चौरासी लोगों की कोरोना से जान गई है और इसके साथ ही मौतों का कुल आंकड़ा छह हजार छह सौ उन्यासी हो गया है। कोरोना से मई के 11 दिनों में आठ सौ सड़सठ मौतें हो चुकी हैं। हालांकि पॉजिटिविटी रेट लगातार कम होता जा रहा है। 11 मई को यह 14 हो गया था, जो कि 10 मई को घटकर 15 फीसदी दर्ज किया गया था, जो मई की शुरुआत में 25 फीसदी तक पहुंच गया था। और सरकार को फोकस रतलाम में बढ़ रहे केस को लेकर है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंगलवार देर शाम कोरोना की समीक्षा बैठक में इसको लेकर चिंता भी जाहिर की थी। उन्होंने कलेक्टर को निर्देश दिए कि कोरोना के नियंत्रण के लिए उचित कदम उठाएं और अस्पतालों में बेड की संख्या बढ़ाने की जरूरत है तो इस पर भी काम करें। बता दें कि रतलाम में पॉजिटिविटी रेट 26 फीसदी से ज्यादा है। पिछले 24 घंटे में यहां 5 मरीजों की मौत हुई है।
देश दुनिया की खबरों के लिए ANB News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।